Jammu zoo में आप लोगों के लिए सौगात, यानी टाइगर और टाइग्रेस का एक जोड़ा जो है Jambu Zoo Mein आ चुका है। रॉयल बंगाल टाइगर है ये, जिन्हें चेन्नई से लाया गया है ताकि आप लोग जो हैं वो इन्हें देखें। आप भी जानते हैं कि जम्बू जू का जो शुरुआती दौर था उसमें ये सारे जानवर जो है वो नहीं लाए गए थे, बहुत सारी स्पीसीज थी जो नहीं लाई गई थी, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता जो है ये सारी चीज़ों को यहाँ पर जो है वो लाया गया है। अब सर्दियां भी आने वाली और टूरिस्ट जो है वो जम्मू का दौरा ज़्यादा करने वाले, इसलिए जम्मू के जम्बू जू की हम बात करें वहां पर एक जोड़ा जो है वो लाया गया है। और ये तस्वीरें मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ पर बंगाल टाइगर यानी रॉयल बंगाल टाइगर को चेन्नई से लाया गया है। इसके साथ आपको बता दें कि एक और जोड़ा जो है वो यहाँ पर लाया गया है जिसे लॉइन और लॉइनस कहते हैं, उनका जोड़ा यहाँ पर लाया गया है। तो आप तस्वीरों में जो है टाइगर को यहाँ पर पानी पीते देख पा रहे होंगे और बहुत अद्भुत नज़ारा है, क्योंकि जब भी यहाँ पर बच्चे आते हैं, परिवार आते हैं, तो वो कुछ ऐसा ही नज़ारा जो है इंजॉय करना चाहते हैं, छोटे छोटे बच्चों को लेकर आते हैं। लेकिन स्पेशली मांडा जू के बाद इस जम्बू जू को अगर बनाया गया था वो इसलिए बनाया गया था कि ताकि बाहर से आने जाने वाले टूरिस्ट जो है वो देखें। और जो मांडा जू था हमारा वो बहुत ही ज़्यादा छोटा था। और जिस तरह से आपको ये बता दें कि इनकी अगर हम बात करें लंबाई की, तो इनकी जो लंबाई है वो है 8 से 11 फीट जो है मेल की, और फीमेल की बात करें उनकी लंबाई जो है वो 7 से 8 फीट है। तो ये जो आप देख रहे हैं यह मेल है, इसका नाम जो है वो आदित्य है। और अगर आपको आदित्य की सुनीता देखनी है तो सुनीता जो है आपके इसके बैक में दिखाई देगी। और आपको ये भी बता दें कि इन दोनों को जो है अलग-अलग रखा जाता है, इन दोनों को एक साथ नहीं रखा जाता, क्योंकि अगर साथ में नहीं रखे तो ये काफ़ी ज़्यादा जिस तरह से एंगर इश्यूज रहते हैं इनके, तो आप भी जानते हैं कि ये जानवर ही वैसा है कि कभी भी किसी पर भी हमला कर दे। तो इनके एंगर इश्यूज को देखते हुए इन्हें अलग-अलग रखा जाता है। दिन में जो है इन्हें 8 केजी मीट प्रोवाइड किया जाता है ताकि ये खा सके, और शाम को 5:30 बजे के बाद इनके जो अपने अपने केजेस हैं इनको उसके अंदर जो है वो बंद कर दिया जाता है। और जिस तरह से आपको बता दें कि सुबह से लेके मॉर्निंग से लेकर जब ये ओपन होता है तब एक दिन मेल को बाहर निकाला जाता है और एक दिन जो है वो फीमेल को बाहर लाया जाता है। और दोनों जो है एक दूसरे के लिए सेफ्टी बरतें, और जिस तरह से आप भी जानते हैं कि सेफ्टी मेजर्स को ध्यान में रखते हुए इन दोनों को एक ही केज में जो है वो नहीं रखा जाता। और अभी आपको तस्वीरों में बता दें कि आपने पानी पीते हुए जो है इन्हें दोबारा अपनी जगह पर आते हुए देखा है और इनका नाम आदित्य है। आदित्य की सुनीता जो है आपको बैकयार्ड पे दिखाई देगी, यहाँ की इनके बैक एंड पे दिखाई देगी। एक दिन आदित्य का है और एक दिन सुनीता का है। काफी मजेदार नाम है इनके आते हुए यहाँ पर रख दिए हैं। और इसके साथ आपको बता दें कि गुजरात के जूनागढ़ से जो है एक लॉइन और जो है उनकी मादा का जोड़ा भी यहाँ पर मंगवाया गया है और उनको भी यहाँ पर जो है वो रखा गया है। इसके साथ जब आप यहाँ पर आते हैं आपने देखा कि काफी ज्यादा इसमें कैफेटेरिया पॉइंट्स भी हैं, काफी ज्यादा ऐसे स्पॉट भी हैं जहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं। और ये काफी ज्यादा बड़ा है, आपको चल, आपको जो है अपना स्टेमिना बूस्ट करने के लिए आप लोग यहाँ पर आ सकते हैं। काफी ज्यादा चलने में आसानी होगी। जो लोग ये कहते थे कि जम्मू का मांडा जू जो है शुरू होते ही खत्म हो जाता है, तो उन लोगों के लिए जम्मू की एडमिनिस्ट्रेशन ने जम्बू जू का जो है वो आगाज कर दिया है। पहले फेज का आगाज तो कब से हो चुका है, लेकिन इसके बीच में जो लोग ये कह रहे थे कि हम यहाँ पर आते हैं सिर्फ पैदल चलकर चले जाते हैं, हमें बहुत सी चीजें जो है वो दिखाई नहीं देती, लेकिन अब उन लोगों को, जो यहाँ पर आएंगे। मैंने अभी देखा बहुत सारे स्कूल्स भी यहाँ पर विजिट कर रहे थे अपने बच्चों को जो है बताने के लिए, तो उन्हें जो है यहाँ पर ज़रूर दिखाई देगा कि कौन सी कौन सी नई स्पीसीज आई हैं। जिस तरह से हम स्नेक पार्क की बात करते हैं, वहाँ पर भी जो है वो बहुत सारे स्पीसीज हैं और जिस तरह से आप इसे देख सकते हैं कि ये पूरा एरिया जो है वो इसके लिए रखा गया और काफ़ी बड़ा एरिया है ये। आप जब बाहर की तरफ जाते हैं, आप कहते हैं कि बाहर के जो ज़ू हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, तो आपको जम्मू वालों को भी शिकायत नहीं होने वाली और जितने भी टूरिस्ट हैं वो यहाँ पर आएंगे तो वो भी यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर अलग-अलग चीज़ों को लाया गया है और काफ़ी ज़्यादा बड़े एरिया में है, आप एंजॉय कर सकते हैं। पिकनिक स्पॉट की अगर बात करें तो वो भी आमतौर पर ये स्पॉट जो है वो बन सकता है। इसलिए जम्मू के एडमिनिस्ट्रेशन ने दूसरे फेज के शुरुआती आगाज में ही जो है यहाँ पर ये जितने भी जानवरों की कमी थी उसे पूरा करने की जो है वो कवायद शुरू की है। और आदित्य की सुनीता आपको कैसी लगी उसके बारे में भी आप बताइएगा।